नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी के सेट सिक्स को। जो लोग हमारे साथ नए जुड़ रहे हैं उनको मैं बताना चाहूँगा, ये जो पूरा का पूरा कोर्स है ये हमने UPSC 2020 के लिए तैयार किया है। ठीक है, UPSC के Prelims को ध्यान में रखते हुए इस कोर्स को तैयार किया गया है, लेकिन जो बच्चे यहाँ पे बाकी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये काफ़ी ज़्यादा लाभदायक साबित हो सकता है। सो प्लीज़ आप भी इस वीडियो को देखें। ठीक है, अगर आपके दिमाग में ये सवाल है कि इसकी पुरानी वीडियोस कहाँ से लेनी है, तो डिस्क्रिप्शन में हमने यूट्यूब की नीचे डिस्क्रिप्शन है, वहाँ पर हमने एक प्लेलिस्ट बनाई है। ये प्लेलिस्ट StudyIQ के द्वारा ही तैयार की गई है। आप वहाँ पर से जाकर इसकी सभी पुरानी वीडियोस को देख सकते हैं। ऑलराइट, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम कवर करने वाले हैं स्पीशीज़ इन न्यूज़ को। स्पीशीज़ इन न्यूज़ यानी कि जो पिछले एक साल में समाचार में प्रजातियां रही हैं उनको हम यहाँ पे कवर करेंगे। क्लियर? आइए स्टार्ट करते हैं। मेरे साथ मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल अनिरुद्ध सर के नाम से। ठीक है, ध्यान रखिएगा ये मेरी यूनिक आईडी है। ट्विटर पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, ये है मेरा Twitter handle. Right, StudyIQ ने अपनी ऐप को लॉन्च कर दिया है। इसी ऐप के ऊपर जो है कई सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, जिसमें से एक कोर्स मैंने बनाया है UPSC पास्ट ईयर Prelims के डिस्कशन का। इसमें पिछले 10 साल के पेपर्स को सब्जेक्ट वाइज कवर किया गया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कोर्स साबित हो सकता है आपकी UPSC की तैयारी के लिए। आप वहाँ पे जाके इसको बाय कर सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग में मैं आपको कुछ ऐसे सवाल दिखाना चाहता हूँ जो कि UPSC ने अभी तक इन टॉपिक से पूछे हैं। ठीक है, ये पिछले कुछ ईयर्स से के ऐसे क्वेश्चंस हैं जो ये बताते हैं कि जो प्रजातियां हैं जो भी समाचार में होती हैं या फिर जो वैसे भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इनकी अहमियत क्या है। इनकी अहमियत यह है कि UPSC इनसे ऑलमोस्ट हर साल कुछ ना कुछ क्वेश्चन डेफिनेटली पूछती है। ठीक है, यहाँ पर ये क्वेश्चन है, consider the following star tortoise, monitor lizard, pygmy hog, spider monkey, which of the above are found in India. ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन है, which one of the following is the national aquatic animal of India? Salt water crocodile, olive ridley turtle, Gangetic dolphin, gharial. Then we have the question, if you want to see gharials in their natural habitat, which one of the following is the best place to visit? Bhitarkanika के मैंग्रोव्स, चंबल की नदी, पुलिकत की लेक, दीपर बील। ठीक है, ये सारे के सारे सवाल UPSC के द्वारा पूछे गए हैं पिछले कुछ सालों में। आपको बताना चाहूँगा इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है 1, 2 एंड 3 ओनली। जो स्पाइडर मंकी है ये भारत में नहीं पाया जाता, ये पाया जाता है सेंट्रल अमेरिका के देशों में। सेंट्रल अमेरिका में पाया जाता है, यहाँ तक कि ये ब्राज़ील के कुछ एरियाज में भी पाया जाता है, लेकिन ये एशिया में कहीं पर नहीं पाया जाता, तो भारत में भी ये नहीं पाया जाता। उसके बाद which one of the following is national aquatic animal of India, ये सवाल बहुत ही रिसेंट है, 2016 में या 15 में पूछा गया था। इसका सही जवाब है गैंजेटिक डॉल्फिन। इसके बारे में हम काफ़ी चर्चा करेंगे। ऑलमोस्ट हर साल गैंजेटिक डॉल्फिन जो है ये न्यूज़ में रहती है। इसका दूसरा नाम है सुसु।
और तीसरा सवाल, अगर हमको घड़ियाल जो है उसको देखना है उसके प्राकृतिक आवास में तो कहाँ पे देखने देखे जा सकते हैं? ये देखे जा सकते हैं चंबल की नदी में। बहुत ही फेमस स्पॉट है, बहुत अच्छा टूरिस्ट स्पॉट है घड़ियाल को देखने के लिए, ठीक है। सो, ये कुछ सवाल जो पहले पूछे गए हैं, इसी आधार पे हम स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को। सबसे पहले आपको कुछ बेसिक्स बता दूं। आईयूसीएन जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉडी है, International Union for Conservation of Nature. ये एक एनजीओ है, ठीक है। बहुत सारे बच्चों के दिमाग में वहम होता है कि ये एक अंतर सरकारी संगठन है, यानी कि इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन ये एक एनजीओ है which works to achieve the following goals, ठीक है। क्या क्या इसके उद्देश्य क्या क्या हैं? To provide scientific data on the status of species and sub species at a global level, ठीक है, कि यहाँ पर जो है वैज्ञानिक डेटा ये प्रोवाइड करते हैं on the status of species and sub species global, वैश्विक स्तर के ऊपर, ठीक है। तो काफ़ी बड़ा इंपॉर्टेंट काम करते हैं ये। To address the factors of concern and spread awareness regarding the species, कि जो जो यहाँ पे चिंता के विषय हैं उनको ये दुनिया के सामने लाते हैं और उसी को लेकर ये जागरूकता भी फैलाते हैं दुनिया भर में, ठीक है। इसके लिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ करते हैं, वो है रेड लिस्ट। आईयूसीएन मेंटेन करती है रेड लिस्ट, और मेंटेन ही नहीं करती, इसको टाइम टू टाइम जो है ये अपडेट भी करती है। आप कह सकते हैं इसका नवीनीकरण भी जो है ये टाइम टू टाइम करते रहते हैं। और इस रेड लिस्ट में प्रोवाइड किया जाता है टैक्सोनॉमिक डेटा, कंजर्वेशन का status, distribution, information on species which are facing high risk of global extinction, ठीक है, जो कि वैश्विक लेवल पर विलुप्त हो सकती हैं उन स्पीशीज़ का यहाँ पे हर तरह का इन्फॉर्मेशन, हर तरह का डेटा, बहुत ही बड़ी लिस्ट है, ठीक है, बहुत ही ह्यूज लिस्ट यहाँ पे दी जाती है। यहाँ पर हम कुछ वर्ड्स का इस्तेमाल करेंगे जो मैं चाहता हूँ आप इससे वाकिफ़ हो जाएं। जो रेड लिस्ट की कैटेगरीज हैं, कुल मिला के तीन तरह की कैटेगरीज बनाई गई हैं, एक्सटिंक्ट, थ्रेटेंड और लीस्ट कंसर्न, ठीक है। एक्सटिंक्ट यानी कि विलुप्त हो चुकी हैं, थ्रेटेंड यानी कि इनके ऊपर खतरा मंडरा रहा है, और लीस्ट कंसर्न यानी कि इनको लेकर चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। लेकिन जो कैटेगरीज का हम यूज़ करेंगे वो कैटेगरीज असल में सेकंड लाइन की कैटेगरीज हैं, ये वाली। ऊपर वाली तो सुपर कैटेगरीज हैं, लेकिन जो मेन कैटेगरीज हैं वो हम इनका यूज़ करेंगे। एक्सटिंक्ट में दो कैटेगरीज आती हैं, ई एक्स और ई डब्ल्यू। ई एक्स का मतलब कि अब बिना किसी डाउट के कहा जा सकता है कि इसका लास्ट इंडिविजुअल जो है वो मर चुका है, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम डायनासोर की बात करें तो डायनासोर को हम एक्सटिंक्ट कह देते हैं, राइट। हमें मालूम है कि इसका लास्ट इंडिविजुअल अभी धरती पे नहीं है। अगर हम एक्सटिंक्ट इन दी वाइल्ड की बात करें, ये टर्म जो है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक्सटिंक्ट इन दी वाइल्ड का मतलब क्या होता है कि ये जो एनिमल है ये केवल और केवल कैप्टिविटी में पाया जाता है, आउटसाइड इट्स नेचुरल रेंज, यानी कि ये अपने प्राकृतिक आवास में अब नहीं पाया जा रहा। ये कहाँ पे पाया जाता है? या तो किसी जू में इसको रखा हुआ है किसी सरकार ने, या इसको किसी जूलॉजिकल लैब में रखा हुआ है, ठीक है।
ऐसी कुछ जगहों पे जो कि इसकी नेचुरल हैबिटेट नहीं है, वहाँ पर जब इसको रखा जाता है तो कहा जाता है एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड, यानी कि ये जंगलों में नहीं पाया जाता जो कि इसकी नेचुरल हैबिटेट है। देन आती है कैटेगरी ऑफ थ्रेटेंड। थ्रेटेंड में तीन कैटेगरीज हैं। सबसे अहम जो हमारी इस पूरी वीडियो के लिए होंगी ये तीन कैटेगरीज हैं, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड और वल्नरेबल की तीन कैटेगरीज। ठीक है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड यानी कि गंभीर रूप से खतरे में है। ठीक है, यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट कैटेगरी यही होती है। उसके बाद है एंडेंजर्ड यानी कि खतरे में है, और उसके बाद है वल्नरेबल यानी कि ये स्पीशीज़ जो है वो कमज़ोर है, इनका जो नंबर है वो कम हो रहा है। ठीक है, इनके बारे में हम आपको और डिटेल में बताएंगे कि इसका पैरामीटर क्या होते हैं। Then we have near threatened. Near threatened यानी कि ये अभी जो है कमज़ोर हो सकती हैं, और then we have least concern यानी कि इनको लेकर आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं, और ये काफ़ी अनलाइकली है कि ये आगे जाके एक्सटिंक्शन फेस करेंगी, यानी कि ये सेफ हैं। ठीक है, यहाँ पर एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा, बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसमें। एक वर्ड यूज़ होता है कि हाल ही में समाचार में रहा कि आईयूसीएन ने इस पर्टिकुलर प्रजाति का जो स्टेटस है उसको अपग्रेड कर दिया है या उसको डाउनग्रेड कर दिया है। उसका क्या मतलब है? अपग्रेड करने का मतलब ये होता है कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड से अगर किसी स्पीशीज को एंडेंजर्ड डिक्लेयर किया जा रहा है तो उसे अपग्रेड कहा जाता है। ठीक है, अगर किसी स्पीशीज को वल्नरेबल से एंडेंजर्ड किया गया तो उसे डाउनग्रेड कहा जाता है। ठीक है, ये वाली टर्मिनोलॉजी आपको मालूम होनी चाहिए। इस तरीके से है क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड, वल्नरेबल। अगर तो ऊपर से नीचे आ रहा है तो डाउन, तो इसको कहा जाता है अपग्रेड, और अगर नीचे से ऊपर जा रहा है तो इसे कहा जाता है डाउनग्रेड। उल्टा है, you have to understand that. ठीक है, अगर हम तीन मेन कैटेगरीज की बात कर लें, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड और थ्रेटेंड की, इसमें ये कुछ नंबर्स हैं। बेसिकली ये बताते हैं कि पिछले दस साल में इनकी जो पॉपुलेशन की संख्या है उसमें कितनी कटौती हुई है। ठीक है, अगर पिछले दस साल में अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा कटौती हो चुकी है तो वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड की श्रेणी में आ जाएगा। अगर पचास परसेंट से ज़्यादा हुई है तो एंडेंजर्ड की, अगर तीस परसेंट से ज़्यादा हुई है तो थ्रेटेंड की। ठीक है, ये बेसिकली तरीका है ये बताने का कि हमें, हम जज कैसे करते हैं किसी भी स्पीशीज़ को क्रिटिकली एंडेंजर्ड या एंडेंजर्ड या थ्रेटेंड। वन मोर थिंग आपको बताना चाहूँगा, ये जो सिंबल है सी आर का, कुछ किताबें सी आर की जगह सी ई भी इस्तेमाल करती हैं, वो भी एक्सेप्टेबल है। So don't worry about that, C E या सी आर दोनों ही क्रिटिकली एंडेंजर्ड के ही को ही दर्शाते हैं, राइट। और ये जो कटौती हुई है इनकी जनसंख्या की, जो आंकड़े हैं जो कम हुए हैं, ये कितने रेंज में हुए हैं ये भी आपको बताना है। Less than hundred kilometre square, less than five thousand square kilometre, less than twenty thousand square kilometre. ठीक है, एक तो तरीका ये है बताने का क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड, थ्रेटेंड का। एक दूसरा तरीका है वो है वेरी स्मॉल पॉपुलेशन। अगर मान लीजिए कोई ऐसी स्पीशीज़ है जिसकी पूरी दुनिया में पचास से भी कम नंबर है तो वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड माना जाएगा। ठीक है, अगर मान लीजिए एंडेंजर्ड है तो उसके नंबर ढाई सौ से कम होने चाहिए, अगर हज़ार से कम है तो उसको थ्रेटेंड कहा जाएगा पूरे विश्व के स्तर पर।
ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आपको एग्जाम्पल बताता हूँ सुमात्रन राइनोसोरस का। इसके नंबर काफ़ी कम है, इतने कम है कि आप इसको ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं डबल डिजिट नंबर्स हैं इसके, तो इसकी स्थिति काफ़ी ज़्यादा जो है गंभीर है। सो, ऐसे हम काफ़ी एग्जाम्पल से और समझेंगे कौन सी कौन सी प्रजातियां हैं जो न्यूज़ में रहीं। यहाँ पर हम उन चीज़ों को भी कवर करेंगे जो नई स्पीशीज़ डिस्कवर की गई। आइए स्टार्ट करते हैं। आई होप आपको बेसिक्स क्लियर हो चुके हैं। सबसे पहले सहारन सिल्वर एंट, ठीक है, हाल ही में वैज्ञानिकों ने इसको डिस्कवर किया, द वर्ल्ड्स फास्टेस्ट एंट। ये दुनिया की सबसे ज़्यादा तेज़ जो है उड़ने वाली एंट है, the Saharan silver ant, sorry चलने वाली एंट है, which runs at speed of 108 times their body length per second, which is equivalent to 360 miles per hour in humans. The Saharan ant is found in the sand dunes of northern Sahara. तो जो वहाँ के एक तरीके के मरुस्थल हैं, जो नदन सहारा के मरुस्थल हैं, वहाँ पर यह पाया जाता है। ठीक है, ये अफ्रीका का मैप है, हम सभी को मालूम है सहारा का रीजन जो है वो यहाँ पर है, तो ये नदन सहारा में कहीं ना कहीं पाए जाते हैं। The ants scavenge the corpses of other creatures during the hottest part of the day, यानी कि ये स्कैवेंजर्स हैं। ठीक है, ये मरी हुई मृत जो जानवर होते हैं उन्हीं को खा के जिंदा रहते हैं। To survive the heat the ants have silvery hairs that reflect the sun's rays. Next बात करते हैं तमिल योमैन की। तमिल योमैन जो है ये न्यूज़ में क्यों रही? ये एक बटरफ्लाई की स्पीशीज़ है which is endemic to Western Ghats. जब हम बोलते हैं एंडेमिक, एंडेमिक का मतलब होता है ये प्रजाति केवल और केवल वहीं पर पाई जाती है और कहीं नहीं पाई जाती। ठीक है, अगर आपसे सवाल ये पूछा जाता है कि Tamil yeoman is found in north eastern India, तो सवाल बिल्कुल गलत होगा because it is endemic to Western Ghats. इसको हाल ही में तमिलनाडु ने अपनी स्टेट बटरफ्लाई डिक्लेयर कर दिया है। ये स्टेट बटरफ्लाई जो डिक्लेयर करने का चलन है ये हाल ही में शुरू हुआ था। सबसे पहली स्टेट भारत में जो बनी थी टू डिक्लेयर स्टेट बटरफ्लाई वो महाराष्ट्र थी, ठीक है, जिसने ब्लू मॉर्मन डिक्लेयर किया था। उसके बाद उत्तराखंड, फिर कर्नाटक और उसके बाद अब तमिलनाडु। पहले बीच में केरल भी थी। यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा महाराष्ट्र की स्टेट बटरफ्लाई ब्लू मॉर्मन है। ये सवाल ऑलरेडी यूपीएससी पूछ चुकी है। उत्तराखंड की स्टेट बटरफ्लाई है कॉमन पीकॉक, कर्नाटक की स्टेट बटरफ्लाई है सदर्न बर्ड विंग्स और केरल की स्टेट बटरफ्लाई है मालाबार बैंडेड पीकॉक। ठीक है, ध्यान देंगे तमिल योमैन का दूसरा नाम तमिल मारावान भी है, यानी कि वॉरियर, यानी कि योद्धा। ठीक है, तमिल योमैन तमिल ने डिक्लेयर किया है अपनी स्टेट बटरफ्लाई को। सवाल ऐसे आएगा कि Tamil is the only state in India to have a state butterfly, तो अब वो सवाल गलत होगा बिकॉज वो क्वेश्चन गलत होगा बिकॉज यहाँ पर और भी कई सारे राज्य हैं जिन्होंने अपने राज्य की बटरफ्लाई को डिक्लेयर किया हुआ है। Next purple frog. Purple frog जो है ये भी काफ़ी अद्भुत है। पर्पल फ्रॉग जिसका नाम है नसीका बट्राचूस सह्याद्रिनेसिस, ठीक है, ध्यान देंगे ये जो नाम है आपने सुना होगा सह्याद्री के बारे में। सह्याद्री जो है वो वेस्टर्न घाट्स को कहा जाता है, राइट।
ये it could be soon designated as Kerala's state amphibian. ठीक है, इसको केरला के राज्य का एम्फीबियन का दर्जा दिया जा सकता है। ये भी वेस्टर्न घाट्स में एंडेमिक है। ये जो प्रजातियां हैं बेसिकली इनको वैज्ञानिक ढूंढते रहते हैं। जब इनको ऐसी कोई प्रजाति मिल जाती है जो कि काफ़ी लंबे समय से नहीं दिखी थी तो इसको काफ़ी इंपॉर्टेंस दी जाती है। ठीक है, it can be called as a living fossil as its evolutionary roots suggest it could have shared space with dinosaurs almost 70 million years ago. जो इसकी एवोल्यूशनरी हम कह सकते हैं रूट्स हैं वो ये बताती हैं कि ये उस समय का फ्रॉग है जब डायनासोर्स भी रहा करते थे, यानी कि इन्होंने अपने आवास को शेयर किया है विद द डायनासोर ऑल्सो। ठीक है, 70 मिलियन से भी पुराना फ्रॉग है ये, इसीलिए इसको लिविंग फॉसिल का भी नाम यहाँ पे दिया गया है। It is also known as Maveli frog, pig nosed frog. Clear? इसका नाम आपको ये साइंटिफिक नेम इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन इंटरेस्टिंग है ये जानना कि नाम कैसे दिया जाता है। सह्याद्रिनेसिस इसलिए दिया गया बिकॉज ये सह्याद्री में पाया गया है। ठीक है, यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग चीज़ मैं बताना चाहूँगा आप लोगों को। सबसे पहले तो आईयूसीएन स्टेटस की अगर हम बात करें वो तो एंडेंजर्ड है, यानी कि ये खतरे में है, इसके नंबर्स काफ़ी कम होंगे, इसीलिए आईयूसीएन ने इसको स्टेटस एंडेंजर्ड दिया हुआ है। एक नई लिस्ट है जिसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए, एज लिस्ट की बात करते हैं। एज लिस्ट ने इसको तीसरे नंबर की रैंकिंग दी है। एज लिस्ट क्या चीज़ है? एज लिस्ट बेसिकली काफ़ी हद तक सिमिलर है आईयूसीएन से। एज लिस्ट की जो रैंकिंग है वो क्या बताती है? Evolutionary distinct and globally endangered. ठीक है, यानी कि एवोल्यूशन के हिसाब से काफ़ी भिन्न है और वैश्विक स्तर पर यह खतरे में है। ऐसी प्रजातियों को, ठीक है, एक एज स्कोर दिया जाता है। अगर वो वैश्विक स्तर पर काफ़ी ज़्यादा खतरे में है, यानी कि उनका एज स्कोर जो है काफ़ी हाई होगा। A metric combining endangered conservation status with distinctiveness of taxon. इसको लॉन्च किसने किया था? The ZSL launched global conservative initiative the Edge of Existence programme in 2007। Bharat में ऐसा नहीं कि केवल ये फ्रॉग है जो एज की लिस्ट पे है, और भी कई सारी प्रजातियां हैं जिनको एज की लिस्ट पे रखा गया है, जैसे कि बंगाल फ्लोरिकैन है, गेंजेस रिवर डॉल्फिन है यानी कि गंजेटिक डॉल्फिन है, हॉक्सबिल टर्टल है, घड़ियाल है। ठीक है, ऐसी प्रजातियां हैं जो कि एज की लिस्ट पे आती हैं, राइट। तो जितना ज़्यादा हाई स्कोर होगा यानी कि इनका उतना ज़्यादा जो है इन ये उतना ज़्यादा खतरे में है पूरे विश्व में। नेक्स्ट बात करते हैं गैंजेटिक रिवर डॉल्फिन की। बहुत ही अहम, बहुत ही महत्वपूर्ण स्पीशीज है। It is among the 4 fresh water dolphins in the world. ठीक है, its presence indicates the health of the riverine ecosystem. इस लाइन का क्या मतलब है? यानी कि अगर आपका जो इकोसिस्टम है, अगर आपका जो रिवर का इकोसिस्टम है, अगर वो काफ़ी दूषित है मान लीजिए, तो वहाँ पर जो डॉल्फिन्स हैं इनकी संख्या काफ़ी कम हो जाएगी। ठीक है, तो ये बताता है अगर वहाँ पर बेसिकली प्रदूषण ज़्यादा है, इनके नंबर कम हो जाते हैं, तो आपको पता लग जाएगा कि यहाँ पर दूषण ज़्यादा है। अगर इनके नंबर कम हो जाते हैं तो it is a relationship to show कि वहाँ पर पोल्यूशन लेवल्स काफ़ी ज़्यादा है और हमें कुछ करना चाहिए।
इसकी जो डेजिग्नेशन है काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, सवाल आ चुका है, ये भारत का नेशनल एक्वेटिक एनिमल है। It is found in Ganga and Brahmaputra and their tributaries. ध्यान देंगे, वैसे तो इसका नाम गंजेटिक रिवर डॉल्फिन है, लेकिन ऐसा नहीं कि ये केवल गंगा में ही पाया जाता है, ये ब्रह्मपुत्रा में और उसकी कुछ और ट्रिब्यूटरीज में भी पाया जाता है। आईयूसीएन का स्टेटस इसका एंडेंजर्ड है, very very important to note, इसके ऊपर सवाल आने के बहुत सारे चांसेस हैं। ठीक है, इसको क्या-क्या खतरे हैं फिलहाल? Dumping of single use plastic, नदियों में जो सिंगल यूज प्लास्टिक डंप किया जा रहा है वो इसकी, इसके स्वास्थ्य के लिए काफ़ी खतरनाक है। उसके बाद उद्योगों के द्वारा छोड़े जाने वाला दूषण और फिशिंग एंड ड्रेजिंग। ठीक है, फिशिंग में भी इसको काफ़ी खतरा होता है बिकॉज यहाँ पर फिशेस के टाइम पर जो मछुआरे हैं कभी-कभार वो अपनी एक्टिविटीज़ के थ्रू इनको भी हार्म पहुँचा सकते हैं। Next, it is known to make strange sounds when it breathes, earning it the common name Susu. जब ये सांस लेती है तो काफ़ी डिफरेंट तरीके की साउंड आती है, इसीलिए इसका नाम सुसु दिया गया है। It is also called a blind dolphin because it does not have a crystalline eye lens and uses echolocation to navigate and hunt. यानी कि ये एकोलोकेशन आवाज़ के थ्रू से ये नेविगेट करती है, बेसिकली आवाज़ के थ्रू ये अपना रास्ता ढूंढती है। ये ब्लाइंड डॉल्फिन इसलिए कहा जा-, कही जाती है। The annual Ganges River Dolphin Census was, was undertaken by the WWF, ठीक है, WWF another very very important NGO, WWF के साथ कोलैबोरेशन में यूपी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने गेंजेस रिवर डॉल्फिन का सेंसस कंडक्ट किया था 2019 में। It was done along about 250 kilometer long stretch of Upper Ganga between the Hastinapur Wildlife Sanctuary and the Narora Ramsar site. ठीक है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आपको मालूम केवल इतना होना चाहिए इसका नाम सुसु है और इसको ब्लाइंड डॉल्फिन भी कहा जाता है, नेशनल एक्वेटिक एनिमल है, आईयूसीएन स्टेटस एंडेंजर्ड है। नेक्स्ट, इसी के साथ जुड़ा हुआ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको लेकर एक बार सवाल आया था यूपीएससी में। उन्होंने ये पूछा था कि घड़ियाल और गंजेटिक रिवर डॉल्फिन एक दूसरे को खतरा कैसे पहुंचा सकते हैं। जो घड़ियाल है इसकी खास बात क्या है, ये फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल है। ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, यानी कि अक्सर जो क्रोकोडाइल्स होते हैं वो सॉल्ट वाटर होते हैं, लेकिन घड़ियाल एक फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल है। They live in deep, fast flowing rivers with high sand banks that use for basking and building their nests. ठीक है, in India major breeding populations are confined to two, Chambal and Girwa river only. Chambal की नदी में ये बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, एक बहुत इंपॉर्टेंट टूरिस्ट स्पॉट बन चुका है घड़ियाल्स की वजह से वो। ठीक है, इनका जो आईयूसीएन का रेड लिस्ट का स्टेटस है वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, यानी कि गंभीर रूप से खतरे में है। यहाँ पर एक नई चीज़ से आपको इंट्रोड्यूस करना चाहता हूँ, वो है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट। ठीक है, जो हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है 1972 का, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें बेसिकली शेड्यूल्स दिए गए हैं। ठीक है, शेड्यूल 1, शेड्यूल 2, 3, 4, 5 और 6। इसमें 6 इंपॉर्टेंट शेड्यूल्स हैं जो अगर कोई प्रजाति को भारत सरकार ने शेड्यूल 1 में रखा हुआ है, इसका मतलब ये है कि इसका प्रोटेक्शन लेवल काफ़ी हाई है। अगर कोई इंसान गलती से ऐसी प्रजाति को हंट कर लेता है जो कि शेड्यूल 1 में है, तो उसकी सज़ा बहुत ही भारी है।
और जैसे जैसे आप नीचे जाते रहते हैं शेड्यूल टू में वो प्रजातियाँ हैं जिनकी सज़ा कम है, जो जो बेसिकली आप कह सकते हैं कि शेड्यूल वन में बेसिकली उनको रखा हुआ है जो या तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं या इंडेंजर्ड हैं, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि वो स्पीशीज़ वल्नरेबल हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि अगर वल्नरेबल है तो शेड्यूल वन में नहीं हो सकती, हो सकता है स्पीशीज़ वल्नरेबल हो, लेकिन भारत के कंटेक्स्ट में उसकी जो नंबर है वो काफ़ी कम है, इसीलिए उसको शेड्यूल वन में रखा गया है। जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है वो तो भारत का है, राइट। सो यहाँ पर भारत के कंटेक्स्ट में इसको नंबरिंग दी जाती है। ये भारत के कंटेक्स्ट में पहले शेड्यूल में रखा गया है, यानी कि इसको सबसे ऊंचे स्तर की सुरक्षा दी गई है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत, ठीक है। दूसरी चीज़ आपको बता दूं, घड़ियाल और गैंजेटिक डॉल्फिन, ऐसा नहीं कि घड़ियाल गैंजेटिक डॉल्फिन को खाता है, हाँ ये ज़रूर है कि दोनों के दोनों जो हैं वो फिशेस को खाते हैं, इसीलिए इनमें वैसे कंपटीशन हो सकता है, ठीक है, लेकिन ये एक दूसरे के लिए खतरा नहीं है। ये चीज़ भी आपको समझनी इंपॉर्टेंट है, ऐसा सवाल ऑलरेडी एक बार आ चुका है। Next, India's starry dwarf frog, ठीक है, ये हाल ही में डिस्कवर किया गया था वेस्टर्न घाट्स में। इसकी खास बात क्या है, ये थंबनेल साइज है, बहुत ही छोटा है, थंब नेल साइज स्पीशीज, आपके अंगूठे के नाखून जितना इसका साइज है। The new species is the only member of an ancient lineage which goes back tens of millions of years and also represents the discovery of a new sub family. अभी तक हमें नहीं मालूम कि इनका जीवन काल कितना होगा, the sound of its call और whether the species threatened और एंडेंजर्ड। अभी नहीं मालूम कि ये खतरे में है या गंभीर खतरे में है या कमज़ोर है। अभी केवल इतना कह सकते हैं कि ये जो है काफ़ी पुरानी स्पीशीज़ है जो कि सडनली अभी डिस्कवर की गई है, ठीक है। इसको जो है स्टारी फ्रॉग क्यों कहा गया ये सब हम जान लेते हैं। साइंटिस्ट ने इसका नाम दिया है एस्ट्रोबैट्राकस कुरिचियाना, ये इसका साइंटिफिक नाम है। जो कुरिचियाना नाम दिया गया है ये क्यों दिया गया है, बिकॉज यहाँ पर जो वहाँ के इंडिजिनस पीपल हैं, जो वहाँ की वहाँ की जनजातियाँ हैं, उनका नाम है कुरिचियार माला, ठीक है। तो जो एरिया है कुरिचियार माला है, वहाँ पे जनजातियों का नाम भी कुरिचियार कुरिचियाना है, इसीलिए ये नाम यहाँ पे दिया गया है Kurichiana, the hill range where it was found, ठीक है। तो ये जगह का नाम है जहाँ पे ये इंडिजिनस लोग यानी कि जनजातीय लोग रहते हैं। और एस्ट्रो बैट्राकस क्यों दिया गया है, बिकॉज इसके ऊपर जो मार्किंग्स आप देख सकते हैं, ये सारी मार्किंग्स जो इसके ऊपर देख सकते हैं, ऐसा लगता है ये कॉन्स्टलेशन की तरह है, राइट। जो कॉन्स्टलेशन हम आसमान में देखते हैं वैसी कॉन्स्टलेशंस की तरह है, इसीलिए इसका नाम दिया गया है। इसका जो निकनेम है वो स्टारी ड्वार्फ फ्रॉग इसलिए रखा गया because they are around the size of an adult thumb, have an orange belly, a brown back and are covered in white spots. तो ये इसका निकनेम है स्टारी ड्वार्फ फ्रॉग। बहुत छोटा है, फ्रॉग की तरह दिखता है स्टारी क्योंकि इसके ऊपर ऐसे छोटे-छोटे स्पॉट्स दिख रहे हैं। क्लियर। नेक्स्ट देख लेते हैं houbara bustard. It is a large bustard that lives in arid climates residing in North Africa and Asia. इसका IUCN का जो स्तर है वो वल्नरेबल है। इसको थ्रेट्स क्या-क्या है, पोचिंग का थ्रेट है, अनरेगुलेटेड हंटिंग का, हैबिटेट डिग्रेडेशन का, राइट। तो ये भी न्यूज़ में था, ब्रीफली हमने कवर किया है हुबारा का बस्टर्ड, ये, ये एशिया में भी पाया जाता है।
नेक्स्ट बात करते हैं, ज़्यादा इंटरेस्टिंग है duck billed platypus. Duck billed platypus एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रजाति है। It is one of the very few egg laying mammals, right. ये एग लेइंग मैमल्स की कैटेगरी में आता है। आईयूसीएन ने रिसेंटली इसके स्टेटस को डाउनग्रेड किया है टू नियर थ्रेटेंड, ठीक है, नियर थ्रेटेंड यानी कि पहले जो है ये लीस्ट कंसर्न में था, अब इसको नियर थ्रेटेंड में डाल दिया गया है, यानी कि इसका जो, इसकी जो संख्या है वो कम हो रही है दुनिया में, ठीक है। It is a small amphibious Australian mammal. ये ऑस्ट्रेलियन मैमल है, एम्फीबियस भी है। Australia's drought and effects of climate change are pushing duck-billed platypus, a globally unique mammal, towards extinction. पहले जो है इसके संख्या काफ़ी अच्छी थी, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में आपने सुना होगा इस साल जो बहुत बड़ी आग लगी थी, राइट, तो वहाँ पर फॉरेस्ट फायर्स बहुत हो रही हैं, ड्रॉट है, सूखा पड़ रहा है, और जो यहाँ पर पर्यावरण में बदलाव आ रहे हैं, जो यहाँ पर पर्यावरण में बदलाव आ रहे हैं, उसके वजह से यहाँ पर जो है ऐसी स्पीशीज़ के ऊपर खतरा जो है बढ़ रहा है। It is a globally unique mammal and it is going towards extinction. Unique क्यों है? बिकॉज ये एग लेइंग मैमल है, ठीक है, ये कैटेगरी होती है, बहुत ही कम मैमल्स हैं जो कि एग ले करते हैं। Next, Chinese paddle fish, it has been declared extinct after no new sightings reported since 2009। पिछले 10 साल में जब इसकी कोई साइटिंग नहीं देखी गई, चाइनीज पैडल फिश, ये काफ़ी लंबी फिश है, आप देख सकते हैं, ठीक है, जब इसकी कोई जो है इसको देखा नहीं गया तो इसको अब एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। It was one of the world's largest fresh water fish and was known for its long nose and huge mouth. It had existed since 200 million years ago. Fossils और एवोल्यूशन बेसिकली बताती है कि ये 200 मिलियन से भी पुराना पुरानी फिश थी, लेकिन अब जो है ये एक्सटिंक्ट हो गई है। Next, Indian flap shell turtle. The flap shell turtle, which is smaller in size, is killed for its meat, which is considered delicacy in both Bengal and Bangladesh. It is listed as least concerned under the IUCN Red List. ठीक है, ये अभी लीस्ट कंसर्न्ड में है IUCN Red List में। ये एक एडिबल बेसिकली जानवर है जिसको बंगाल और बांग्लादेश दोनों में ही खाया जाता है। Indian peacock soft shell turtles. Indian peacock soft shell turtles are categorized as vulnerable. कमज़ोर की कैटेगरी में डाला गया है in the IUCN Red List. It is also listed in Schedule 1 of the Wildlife Protection Act and Appendix 1 of CITES. एक नई चीज़ आई है, इसके बारे में चर्चा करते हैं। यहाँ पर आई थिंक आपका वो डाउट क्लियर हो जाएगा। मैंने आपको पहले भी कहा था, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो हमारा वन्यजीव सुरक्षा करने का अधिनियम है 1972, उसके जो शेड्यूल्स बने हुए हैं, ठीक है, उन शेड्यूल के अनुसार ऐसा नहीं कि शेड्यूल 1 में केवल क्रिटिकली इंडेंजर्ड प्रजाति ही होगी, वल्नरेबल भी हो सकती है, प्रोवाइडेड उसके भारत में जो संख्या है वो काफ़ी कम है या फिर उसको भारत में खतरा काफ़ी ज़्यादा हो, ठीक है। ये यहाँ पर शेड्यूल 1 में क्यों डाला गया है? Because it is heavily exploited for its meat and callipyge, the outer cartilaginous rim of the shell. तो इसके लिए इसको काफ़ी एक्सप्लॉइट किया जाता है, लोग इसको खाते हैं, ठीक है, इसीलिए जो है ये शेड्यूल 1 में डाला गया है। अब साथ ही में बात आती है अपेंडिक्स 1 ऑफ साइट्स।
साइट्स की चर्चा वैसे पहले मैं अपनी पुरानी वीडियोस में कर चुका हूं, लेकिन फिर भी बताना चाहूँगा जो लोग नए जुड़ रहे हैं, साइट्स क्या है? CITES is convention on international trade on for endangered species, ठीक है। ये वो वाला सम्मेलन है जो कि किया गया था, जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होता है, ठीक है, जो बेसिकली यहाँ पर उन स्पीशीज़ के लिए जो कि खतरे में है उनके अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के ऊपर प्रतिबंध लगाने के लिए ये कन्वेंशन, ये सम्मेलन ये बताता है कि इनका वाणिज्यिक तौर पे व्यापार नहीं हो सकता। काफ़ी सारी प्रजातियां ऐसी हैं जिनको आप कमर्शियल ट्रेडिंग के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। उसमें भी सिमिलर सेम चीज़ है, अगर किसी प्रजाति को अपेंडिक्स वन में रखा गया है और उसकी अगर ट्रेडिंग करते हैं कुछ लोग, ठीक है, तो उनको जो सज़ा मिलेगी वो सबसे ज़्यादा संगीन सज़ा मिलेगी। तो जो सबसे टॉप पे होगा अपेंडिक्स वन में होगा, जैसे जैसे अपेंडिक्स टू, अपेंडिक्स थ्री में आप जाएंगे वैसे वैसे सज़ा कम होती जाएगी, ठीक है। तो ये अपेंडिक्स वन में भी है, शेड्यूल वन में भी है, लेकिन आईयूसीएन में इसका स्टेटस वल्नरेबल है। Next very very interesting, Irrawaddy की डॉल्फिन्स, ठीक है। इरावडी जैसे हमने देखा गैंजेटिक रिवर डॉल्फिन्स, वैसे ही इरावडी की डॉल्फिन्स हैं। ये भारत में आपको देखने को मिल जाती हैं चिलिका लेक में। चिलिका लेक जो है वो ओडिशा में है, ठीक है। इसको चिलिका लगून भी कहा जाता है। Lake is home to their highest single lagoon population. It lives in brackish water near the coast और mouths of the rivers in South and South East Asia, ठीक है। इरावडी जो है ये वही नदी है जो म्यांमार में बहती है और ये ब्रैकिश वाटर में पाई जाती हैं इरावडी की डॉल्फिन। इनका आईयूसीएन स्टेटस जो है वो एंडेंजर्ड है। The total population is estimated to be less than 7500 और जिसमें से 80% जो है वो बांग्लादेश में ही लोकेटेड है। ये भी काफ़ी ज़्यादा यूनिक, काफ़ी ज़्यादा डिस्टिंक्ट डॉल्फिन्स मानी जाती हैं। भारत में चिलिका लेक में ये पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्लामिडोमोनास निवालिस, ठीक है। क्लामिडोमोनास का आपने नाम सुना होगा। क्लामिडोमोनास बेसिकली एक एल्गी की स्पीशीज़ होती है और ये हाल ही में न्यूज़ में थी। अंटार्कटिका के कोस्ट पे, ठीक है, हमें रेड स्नो देखने को मिली। ये रेड स्नो जो है ये वहाँ पे कैसे पहुंची ये आप देख सकते हैं दृश्य में। इस पे StudyIQ के प्लेटफॉर्म पे एक अलग से वीडियो भी बनाई गई है रेड स्नो के बारे में। Red snow is being caused due to a unicellular photosynthetic alga species Chlamydomonas nivalis which exists in snow in the polar and glacial regions. ठीक है, तो ये पोलर इलाकों में आपको ऐसी अलग और बहुत ही अलग तरीके की एल्गा स्पीशीज देखने को मिलती है जिसका नाम है क्लामिडोमोनास निवालिस, और ये एक रेड, रेड पिगमेंट कैरी करती है टू कीप इटसेल्फ वार्म। ये एल्गी जो है ये फ्रीजिंग पानी में ही थ्राइव करती है and spend winters lying dormant in snow and ice. When summer comes the snow melts, algal, algae blooms, spreads red flower like spores. Basically ये क्या हुआ कि अभी जैसे है आपकी गर्मियाँ आने वाली हैं, तो जैसे जैसे गर्मियाँ आती हैं ये फैलने लग जाती है, राइट। ये थ्राइव करती है फ्रीजिंग वाटर में and spends winters lying dormant in snow and ice. लेकिन जैसे ही गर्मियाँ आती हैं ये स्नो मेल्ट हो जाती है, एल्गी ब्लूम कर जाती है, तो आपको ये वाले कलर्स देखने को मिल जाते हैं। So this is Chlamydomonas nivalis red snow.
फिर है ओरांगुटान। ओरांगुटान जो है, देखिए ओरांगुटान वैसे कई तरह के होते हैं, राइट। हम लेकिन यहाँ पर जो बात कर रहे हैं ये भारत के ओरांगुटान की बात कर रहे हैं। भारत का जो ओनली ओरांगुटान है, एक ही ओरांगुटान था, died in Odisha's Nandankanan zoological park, ठीक है। इसका साइट्स का स्टेटस अपेंडिक्स वन है, यानी कि इसमें अगर आप अंतर्राष्ट्रीय व्यापार करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा बड़ी सज़ा मिल सकती है। आईयूसीएन का स्टेटस भी इसका क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। She was brought from Singapore to Pune's Rajiv Gandhi Zoological Park and later shifted to Odisha. Orangutans are one of the world's three surviving species of great apes and are native to Indonesia and Malaysia. ठीक है, आपने यहाँ पे जो बच्चे एंथ्रोपोलॉजी ऑप्शनल के होंगे उनको शायद मालूम होगा, एक लाइन ऐसी थी जब ह्यूमंस की एवोल्यूशन हो रही थी तो एक लाइन ऐसी थी जो आगे जाके ओरांगुटान में बन गए थे। कुछ गोरिल्ला बन गए थे, कुछ ओरांगुटान बन गए थे। ओरांगुटान बेसिकली ग्रेट एप्स की कैटेगरी आती है। ये काफ़ी सारी वैसी एक्टिविटीज़ कर लेते हैं जो कि इंसान कर पाते हैं, राइट। सो ओरांगुटान्स काफ़ी इंटरेस्टिंग स्पीशीज़ हैं। भारत का अकेला एक ओरांगुटान था जो कि सिंगापुर से लाया गया था, इसकी जो है मृत्यु हो गई थी ओडिशा के नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क में। Next and last chinkara gazelles. Gazelles भी अक्सर यूपीएससी ने बहुत सवाल पूछे हैं गजेल के ऊपर। गजेल को हमने कवर इसीलिए किया, वैसे तो इसका जो आईयूसीएन स्टेटस है वो लीस्ट कंसर्न है, यानी कि कोई ज़्यादा खतरा नहीं है इनकी संख्या के ऊपर। चिंकारा गजल्स रहते कहाँ पर हैं? ये अक्सर सूखे इलाकों में रहते हैं, dry habitats and does not require much water for their survival. They get their moisture from dew, eating vegetation, fruits and other similar sources. मैं यहाँ पे क्या बताना चाहता हूँ, गजल्स बेसिकली काफ़ी तरह तरह के होते हैं, ठीक है। चिंकारा गज़ल जो है उसको इंडियन गज़ल भी कहा जाता है। ये वाला जो गज़ल है चिंकारा गज़ल, ये कहाँ कहाँ पाया जाता है? अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ईरान। और भारत में कहाँ पाया जाता है? गुजरात, राजस्थान में ये बहुत ज़्यादा पाया जाता है। अब आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ बताना चाहता हूँ, चिंकारा गज़ल वो वाली प्रजाति है जब राजा महाराजा हंटिंग के लिए जाते थे, शिकार के लिए जाते थे, तो वो कभी भी वो ध्यान रखते थे कि हम गज़ल को नहीं मार रहे, because गज़ल जो है वो हमेशा डियर की हंटिंग करते थे या फिर एंटीलोप्स, जो दूसरे एंटीलोप्स हैं उनकी हंटिंग करते थे। वो गज़ेल की हंटिंग कभी नहीं करते थे, क्योंकि गज़ेल एक तो देखने में काफ़ी ज़्यादा डिस्टिंक्ट होता है, इसके जो हॉर्न्स हैं आप उसके हॉर्न से पहचान पाते हैं कि ये अलग है। और दूसरी चीज़ यहाँ पर ये जो है काफ़ी सुंदर होते हैं as compare to the deer, इसीलिए भी इनको कभी मारा नहीं जाता था, राइट। काफ़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट है। इसी के साथ इस वीडियो को यहाँ समाप्त करता हूँ। अगली वीडियो में हम कुछ और प्रजातियाँ हैं जिनको कवर करेंगे। एक वीडियो जो है लंबी जा रही थी इसलिए हम इनको दो में ब्रेक कर दिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कुछ और प्रजातियों के बारे में, क्लियर। वहाँ पर कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ें आएंगी, जैसे कि टाइगर है, ठीक है, और ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनकी हम चर्चा नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए thank you for listening to me and stay tuned and stay safe.